दर्शुक ब्रेंद नमस्कार नेपाल लाइब को बजेट बिसेस मा स्वागच्छम अपुस्पा कीशी स्वरकार ले आर्थिक वर्ष दुहजार साहतर अठार को बजेट समसद मा प्रस्तुत करे कुश अर्थमंत्री डक्टरी उवर्ष खतिवडाले आगामी वर्ष को बजेट समसद मा प्रस्तुत करे का हुन बजेट ले समेटे का प्रमुख कारिकरम बारे नेपाल लाइब आर्थिक ब्यूरो को सहयोग मा तयार पारियेक वजेट विसेस प्याकेज तपाई माँज प्रस्तुत कर देछ सरकारला आगामी आर्थिक वर्ष का लागी 14 खर्ब 74 अर्ब रुपेया को बजेट ले आएकुछ येस मध्ये 9 खर्ब 48 अर्ब रुपेया चालु खर्चका लागी बिन्योजन करिएकुछ येस्ताई पुजिगा तर्फ तीन खर्ब 29 अर्ब 91 करोड वितिय व्यवस्ता तर्फ एक खर्ब 32 अर्ब 89 करोड रुपेया बिन्योजन करिएकुछ आगामी आर्थिक वर्ष माँ आठ खर्ब 99 अर्ब रुपेया राजु सुसंकलन को लक्षे राखियेकुछ एसे गरी 60 अर्ब अनुदान प्राप्त गरने तथा दुई खर्ब 99 अर्ब 22 अर्ब रिनली ने अर्थमंत्री डॉक्टर रिवराज खती वडाले बताये काचन। आगामी बर्ष दुई खर्ब 25 अर्ब रुपेया आंतरिक रिनली ने घोष्णा करिएकुछ सरकाले चालू आर्थिक बर्ष मा अंठाउन प्रतिसत पुजिगत खर्च हुने अनुमाँस आर्बशनी करेकुछ अर्थमंत्री खती वडाले चालू बर्ष मा 10 खर्ब 73 अर्ब रुपेया बजेट खर्च हुने उल्ले करे उल्ले चालू खर्च त्रीहत्तर प्रतिशत पुजिगत अंठाउन्न दस्मलवच प्रतिशत र वेतिय व्यवस्तातरफ अठाउत्तर प्रतिशत खर्च हुने बताए। इसे गरी स्थाने तहला यही श्यवडशक मा नब्बे अर्ब पाच करोड रुपईयां दीने भायकुछ। इसे गरी स्थाने तहमा इस्थापना हुने पाच देखी पंद्रबेट को अस्पताल निर्मान को लागी सरकारले 14 अर्ब 27 करोड रुपईयां बजेट बिन्योजन गरेकुछ। स्वास्थे पुर्बाधार विकास का लागी 12 अर्ब 76 करोड रुपईयां बजेट बिन्योजन करेकुछ। स्वास्थे पुर्ब 27 करोड रुपईयां बिन्योजन गरेकुछ। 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 आगामी आर्थिक वर्ष स्वास्थे पुर्ब 27 करोड रुपईयां बिन्योजन गरेकुछ। महाकाली शिचा आयोजन गरेकुछ। स्वास्थे पुर्ब 7 करोड रुपईयां बिन्योजन गरेकुछ। भईका जग्वास्था पुर्ब 27 करोड रुपईयां गरेकुछ। यस्तेई किरिसी बाली तथा पसुपंगशी बीमा को दायरा थब्विस्तार गरी जोखिमने उनिकरण गर्न बीमा फिर्मियं अनुदान रकम मा ब्रिद्द करिएकुछ बाली बीमा गर्दा प्रमीयम बापत क्रिशक ले तिरन पने रकम बाली उत्पादन भाय पची तिरने सुभिधा उकलब्द गराई नीचा गता आर्थिक बाली तथा पसुपंग शे बीमा कारिका मंतरगत लागने बीमा सुलका को 75% अनुदान दिने ब्यवस्था गरियेगु थियो सरकारले नेपाल सरकार का आयो जनाले बन को छेति पुर्ति दिनों न परने घुशना गरेको सा सरकारले ब्यवस्था पनले आयो जना धिलो हुने गरे पसी सरकारले वजिट मारपत यो गोशना गरेको हुँ सरकारले कोरोना भाइरस को कारण प्रभावित परेको परेटन उद्यों को रक्षा का लागी भन्दै देश दर्शन अब्धारना अगाडिसारे कुश सरकारले COVID-19 का कारण प्रभाप परेकु परेटन चेत्र को विकास का लागी आवशिक पुरवाहदार विकास का लागी एक अर्ब 26 करोड रुपईया बिनियोजन गरेकुछ सरकारले सोदिशी कच्चापद आर्थमा आधारित उद्ध्योग लाई प्रोच साहन गरने घोशना गरेकुछ यसे गरे अउधोगी क्षेत्र र उद्ध्योग ग्राम मा इस्थापना हुने उद्ध्योगी लाई कर मार्फथ थप सहुलिये दीने अर्थमांत्रियोग राज़कति उडाली घोशना गरेकुछ शुरक्ष्या कर्मी सहित का राष्ट शेवकले फ्रयोग गरने कपटा जुत्ता उत्पादन सोदेश में उत्पादन घरने ब्यवस्ता मिलाईने पनी गोशना गरिये कुछ अधुगी क्षेतर ग्राम का लागी दुई अरव थिस करोर रुपईया बिन्योचन करिये कुछ राष्ट पती चुरे सम्रक्षन कारिकम को पुनर सम्रक्षना गरी भुच्या नियन्त्रन छेति ग्रस्त भुमी को पुनर इस्थापना क्रिशी बन बाय इंजिनिरिंग सहित कु तट वन्द कारिकम लाइती ब्रता दीने भाय कुछ एसका लागी एक अर्बा पच्पन्न करोर रुपईया बिन्योचन करिये कुछ क्रिशी रेन मा सहज पहुंच पुर्याउना आगामी आर्थिक बर्ष देखी सरकारले क्रिश क्रेडिट कार को वेबस्ता सुरु गरने भाय कुछ क्रिशी रेन सहज पनाउना सबै किसानला क्रेडिट कार देने योजना सरकारले ल्याउना लागी कुछ येसा गरी आगामी आर्थिक बर्ष बाट नवल पराश्ची कु धववादी मा रहेकु फलाम खानी बाट उतपादन थालीने भाय कुछ सरकारले आगामी वर्ष रोजगारी शर्जना का लागी बैंक हरु मारपत सवलियत करजा प्रभालाई थप सहज बनाउने ब्यवस्था बजेट मा गरी कुछ रोजगारी शर्जना का लागी प्रतेक वार्णी जे बैंक को युटा साखाले दस चनालाई सोलियत रिन उपलब्द गराउने ब्यवस्था सरकारली करे कुछ इसते बिकास ब्यांक ले प्रती साखा पाजजना को दरले सोलियत पुर्ण करजा उपलब्द गराई थप रोजगारी शर्जना गरना नेपाल राष्ट ब्यांक मा आरपत आवशेक ब्यवस्था गरनी ब्यवस्था आगामी आर्थिक बर्षको वजेट मा उलेख करिये कु इसते शरकारले माध्धामेक तहमा धेनरत सात्रा हरुलाई निश्चुल का रूपमा सेनिटरी पैड वितरन का लागी एक अर्ब बयासी करोड बिनियोचन करे कुछ येस बाट करीब 13,066,06 लाभान में थुने शरकार को दावीच सरकार डेक आठ्मांड उपत्तेकाको ढल निकास बेवस्थापन का लागी 5 अर्ब 99 करोड रुपमया बजेट फिनियोचन करे कुछ सरकार डेकामी आर्थिक बर्षेमा कोटिशोर कलंकी सरक खंडमा नेपाल में पहिलोपतक फ्लाई ओभर निर्मान करने भाये कुछ यसाई गरी आगामी आर्थिक बर्षेमा रास्टे गवरपका पस्चिम सेती जलविद्धु ता आईचना र बुढी गण्ड की जलविद्धु ता आईचना निर्मान को मोडालीटी तोय गरने गोशना गरिये कुछ निर्मान धाचा ने तोय नवै अन्योल मा रहेका 750 रभ भारशे मेगावड शेमाता का दुबई रास्टे गवरपका आईचना को निर्मान धाचा तोय गरने गोशना बजिट मार्पत करिये कुछ यस तै हाल 43 जिल्ला मा लागो भायको दिवा खाजा कायरिकम देश पर विस्तार गरीने भायकोच तेसका लागी 7 अर्ब 22 रुपाया बिन्योजन गरिये कुछ यस बाट आर्खलाक वाल वाली का लाबान बेथ हुने सरकार कोन मान च सरकाली स्थाने पुरबाधार साजिदारी कायरिकम को रखम घटाये कुछ चालू वर्ष सम्मा प्रतिक निर्वाशन छेत्र के लागी 6 करोड रुपाया बिन्योजन हुदे आयको मा तेसलाई 4 करोड मा झारिये कुछ यह कायरिकम का लागी 660 करोड रुपाया बिन्योजन गरिये कुछ येसे गरी आगामे आर्थिक बर्षमा एक 108 से विद्ध्या लए भवन र और तिस आंगे क्यांपस को भवन पुन पुन निर्मान गरिने भवयकुछ दुई हजार पास से 20 कक्षया कोठा एक एक हजार संख्यामा बिज्ञान प्रयोक्साला पुस्तकालाई ल्याव निर्मान को लागी बजेट बिन्योजन गरिये कुछ चात्र वृति कायरिकम लाइक क्रेट रुपमा संचालन गरिने भवयकुछ वेपन्न अपांग सहित को बाल बच्चार जेहनदार गरी 26 लाख विध्यार थिलाई चात्र वृति दिये भवयकुछ त्यसका लागी 27 करोड रुपमा बिन्योजन गरिये कुछ यो रकम गतव वर्षको भंदा आठ अर्ब बढ़ियो सर्कार्ली परतिक निर्वाशन चेत्र वित्र निर्वाशन चेत्र रणन निती कायरिकम का लागी 35 करोड रुपमा बजेट बिन्योजन गरिये कुछ निर्वाचन छेत्रवित्रेका रणनेती शड़क का लागी योरकम बिन्योजन करियेकु हो। पुल निर्मान कारेलाई निर्वाचन छेत्रवित्रेका रणनेती शड़क का लागी योरकम बिन्योजन करियेकु हो। पुल निर्मान मंत्रिकेपिशार मा ओलीको जन्म थलो तेरथुम चुहान डाडामा आंतरिक बिमानिस्तल निर्मान गरने भायकु हो। अर्थमानिस्तल निर्मान को अध्यन गरने गरी वजेट प्यवस्था करेका हुन। यस तई सरकारले गरीब र विपन्न परिवारला विद्धूत जडान निसुलक घरने घोशना करेकु ह। सरकारले प्रदेश नंबर 2, बागमती प्रदेश, गंडगी प्रदेश र प्रदेश नंबर 5 का सबय ठाउमा आगामी आर्थिक वर्ष भित्रे बिद्धूत सुबिता पुरियाईशकने लक्षे लिएकुछ। ग्रामेण बिद्धुतिक करण मा आगामे आर्थिक बर्षका लागी सरकारले चार अर्ब रुपईया बराबर बिन्योजन गरेकुछ यस्तई सरकारले हुटल रट्रावल छेत्रका ब्यवसाय मा चालू आर्थिक बर्षका आयकर मा 20% छूड दिने भायकुछ यस्तई यूबा तथा खेलकुद अंतरगत दुई अर्ब च्यालिस करोड रुपईया बिन्योजन गरेकुछ सबई प्रदेस मा यूबा नववभरवर्धन केंद्र इस्थापना गरेने यूबालाई प्राविदिक तथा ब्यवसाय क्षिक शादिने सारेक विकास्त था खेलकुद को विकास का लागी पुरवाधार को निर्मान गरने निर्माना धिन अंतरास्ट क्रिकेट रंग साला का लागी र अन्ने क्रिकेट रंग साला निर्मान का लागी आवशेक रकम बिन्योजन गरने बजेट मा उल्यक्ष सब इस्थाने तहमा खेल ग्राम को विकास करीने नवोव रास्टे खेलकुत का लागी, आवशेक रकम बिन्योजन र कर्णाली प्रदेश मा रास्टे इस्तर को खेलकुत को विकास का लागी, कवड हल बनाओने लगायत कारिकम समावेस करीएकुछ यसे गरी सरकारली सब इकिसिम का फोर्ण्चर आयात मा अंता सुलक लगायकुछ, सुनका गहनामा भन्शार बढ़ायेकुछ यसे बीज सरकारली ल्यायको बजेट बारे, पुर्वार्थ मंत्री डक्टर रामसर अन महतले बजेट को आलोचना गर्ण पने अवस्तान नभाय, पनी फोकस भने नभायको प्रत किरिया दिये कासन रास्टे योजना आयको पाधक्षय डक्टर मिन बहादुर्श रास्ठले परिस्थिति लाई सम्भोधन करने करी बजेट लाईयेको बताये नेपाली उद्ध्विक बाणी जी महासंकी अधक्षय भवानी राणाले नीजी छेत्रले खोजे जस्तो पुनर इस्थापना प्याकेज नायको बताये किशन आजलाई नेपाल लाईब को बजेट बिशेस एत्ति नई सरकारद्वारा प्रस्तुत बजेट माथिका बाकी बिशलेशन नेपाललाईब.com मा पढ़ना सकनु हुनेशा बाकी शल्हास रुजाब का लागी नेपाल लाईब को फेस्बूक पेज रे उटूब चानल मा कमेंट करना सकनु हुनेशा नमस्कार